नमस्कार जनता टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ रितेश कुमार गौतम लोग सबाचुनाओं में इंडिया गडबंधन ने शांदार प्रदशन किया है ये कहना है कॉंग्रेस नेता अराधना मिश्रा मोना का हमारे समधादार टीवी देख बातचीत में उन्होंने और क्या कुछ कहा देखे इस रिपोर्ट में में मोना जी जीत को आप कैसे ले रहे हैं ये पूरी तरह से जीत जो है वो कॉंग्रेस के गडबंधन की कॉंग्रेस के जो हमारे कॉंग्रेस के साथ ही थे हमारे नेतितु की राहुल जी की प्रियंका जी की आदर्निय सोनिया गांधी जी का मार्ग दर्शन और खडगे जी का का जो उन्होंने जिस तरह की रणीद बनाई थी उसके साथ साथ जो हमारे गडबंधन के साथ ही थे प्रमुक रूप से आकले जी राष्टियत धेक्ष समाजवादी पार्टी के इन सबका एक उशल नेतितु रहा इसके साथ साथ हमारे कॉंग्रेस के एक एक कारिकरता जो जिन्मी परिस्तिती में रहों पर उसने कॉंग्रेस का दामन नहीं चुला पूरी ताकत से मजभूती से जहां पर कॉंग्रेस कंग्रेस के साथ करे रहें जहां समाजवादी पार्टी के कारिकरता का जो सामाजवादी था यह बहुत बड़ा आप ईसने निनाएक भूमिका निभाई और उत्त्रप्रिदेश की सजग ज्यंता जिसने अपने साथ हुए चलावे को बार बार हुए चलावे का जवाब दि बिल्कुल चलेगा, मजबूती से चलेगा, जैसे अभी तक पिछले पांच महीनों के मजबूती आपने देख ली गड़बंदन की, आप तो आपको अगले तीन साल में ये गड़बंदन और मजबूती से चलेगा, और हमने 27 के तयारी आजी से शुरू करी है, हमने समीक्षा क करी है, 11 तारीक से 5, 15 जून तर, ये हमारी धन्यवाद यात्रा हम शुरू कर रहे हैं, जिसमें हर प्रत्य पार्लिमेंट कॉंस्ट्वेंसी में, जहां पर हमारे प्रत्याशी चीते हैं, या जो नहीं जीत पाए, वो अपने अपने छेतर में जाएंगे, इसके साथ साथ जह जहां पे 63 पार्टी के समजवादी पार्टी के या प्रत्याशी ठे, वहां पर भी कॉंगरेस के हमारे पदातिकारी हैं, ब्लाज। हम बहुत हद तक उसको सफल भी हुए बहुत नजदीक तक पहुचे पर ठीक है यह लोगतंत्र है जनादेश को हमेशा स्विकारना चाहिए आज की तारीक में अगर हम विपक्ष में बैठे हैं तो हम विपक्ष की भूमी का पूरी मजबूत्ती से उठाएंग पर मैं इस बात को दोरा दो इस बात पर भी आज चर्चा हुई है कि जो हमारे मुद्दे थे जाहे वो जनगरना का मुद्दा हो आरक्षन का मुद्दा हो जाहे समिधान को बचाने का मुद्दा हो या गारिंटी में जो हमने महिलाओं के लिए युगाओं के लिए किसानों के लिए जो भी बाते रखें उन मुद्दों को हम लागू कराने के लिए पूरा प्रयास करेंगे वर्तवान सरकार से जब भी जहां भी संभब होगा हम इसको लागू कर पाएंगे जैसे ही तो 24 घंटे का समय नहीं लगेगा यह सारी चीजें लागू हूँ और रुकेंगे आपर एक ब्रेक के लिए आप देखते रहिए जनता टीवी झालाओे जड़ी जब लगेगा थालाओे जब दे जब पार अवाँजेख के लिए का समय थाएंगे जले कर ददू हूआ है